नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ सब लोग बहुत अच्छे हैं, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और आज की वीडियो बहुत ज़्यादा खास है। आज के वीडियो में बहुत तरह का सामान का दान किया जाता है और इसको बोलते हैं सौ सेरा का दान। सौ सेरा का दान करने से सभी प्रकार का सामग्री का जो है ना दान हो जाती है। इससे हमें हमारे जो है ना बहुत सारे दोषों से मुक्ति मिल जाती है, बहुत पुण्य फल की प्राप्ति होती है और पूरे एक साल के लिए ये नियम लिया जाता है। आप चाहे तो एक दिन में भी ये सौ सेरा दान कर सकते हैं, लेकिन एक दिन में थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो इसलिए कोशिश करते हैं कि एक साल के अंदर अंदर इस चीज़ को जो है ना हम कंप्लीट कर लेते हैं। सौ सेरे के दान में क्या दान किया जाता है, तो मेनली जो खाने पीने की सामग्री होती है वही दान किया जाता है। इससे क्या होता है ना, एक एक किलो का पैकेट आता है तो हमारे लिए दान करना भी आसान होता है। और इसमें एक ही बात खास रहता है कि हमें एक किलो करके सामान दान करना होता है, तो हमें टोटल सौ चीज़ें दान करनी रहती है, जिसमें सभी सामान एक एक किलो का हो जाता है और इसी तरह से सौ किलो दान हो जाता है। इस मंगल जो मकर संक्रांति आ रहा है तो इस मकर संक्रांति से शुरू करके आप इस दान को शुरू कर सकते हैं और अपने हिसाब से जैसे जैसे जब जब होगा उस हिसाब से दान कर सकते हैं। इसमें आप क्या क्या दान कर सकते हैं, कितने अमाउंट में क्या दान करेंगे, कहाँ दान करेंगे, इन सभी चीज़ों का डिटेल्स वीडियो आज बता रही हूँ। तो चलिए वीडियो को पूरा देख लेते हैं और शुरू करते हैं कब और कैसे हमें इस दान को शुरू करनी है। तो देखिए, जब भी, भी हम सौ सेरा का दान करते हैं उस वक्त हमें सबसे पहले ना नारियल का दान किया जाता है। आप ऐसे जल भरा नारियल ले सकते हैं, तो वजन करा के एक किलो ले सकते हैं या चौदह नारियल भी आप ले सकते हैं, क्योंकि सबसे पहले दिन जो होता है मकर संक्रांति के दिन होता है और उस दिन चौदह चीज़ों का दान करना विशेष माना जाता है। तो आप चौदह नारियल का दान कर सकते हैं या एक किलो का वजन करवा लीजिए, आप ऐसे नारियल का दान कर दीजिए, तो आपका एक दान मकर संक्रांति के दिन ही कंप्लीट हो जाता है। अगर नारियल ना हो या नारियल अगर दान भी किया है उसके अलावा भी आप गोला दान कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए, नारियल का इस प्रकार से गोला होता है और ये बहुत सारे चीज़ों में काम आता है, हवन में काम आता है, बहुत सारे खाने पीने में भी काम आता है। तो आप इस तरह का गोला का एक किलो गोला का वजन करवा लीजिए और एक किलो गोला दान कर सकते हैं। दान आपको कहाँ किसी अपने मान धान को दान कर सकते हैं, अपने घर के कुछ चीज़ें ऐसी है जो घर के बड़ों को दान किया जा सकता है, लेकिन मेनली जो होता है ना दान, आप किसी गरीब को, किसी जरूरतमंद व्यक्ति को दीजिए, किसी ब्राह्मण को दीजिए, मंदिर में दान कर दीजिए। और अगर जितना हो सके गुप्त दान करें, यानी कि बहुत लोगों को बता के, बोल के, दिखा के दान ना करें। जितने भी दान करना है वो गुप्त तरीके से करें कि आपको पता है कि आपने दान किया है, बस इससे ज्यादा नहीं, तभी उस दान का जो है ना पुण्य फल हमें मिलती है। तो देखिए, दो चीज मैंने दिखा दिया, कुछ चीजें मैं आपको एग्जाम के जैसे एग्जाम्पल होता है ना उस तरह से दिखा रही हूँ, बाकी आप अपने हिसाब से भी देख सकते हैं। इसके बाद देखिए, इस तरह का तिल का जो है ना तिलकुट आता है, तो ये जो है ना आप दान कर सकते हैं। ये सारे दान आपको शुरू में ही करनी है, क्योंकि पौष की महीना रहते रहते जब भी पौष संक्रांति में ही ठंडे के टाइम पे ही ये सारी चीज़ें विशेष माना जाता है और इसके दान किया जाता है। तो ये दान के लिए आप बाद में जून जुलाई में ये दान नहीं कर सकते, तो ये जो है ना सीजन के हिसाब से दान होती है। तो जब भी हमारा ये सीजन चल रहा है उसी वक्त जो चीज़ें हैं वो चीज़ें हमें दान कर देना है। बाकी जो जो बारह महीने का सामान है वो हम आगे चल के बाद में भी दान कर सकते हैं, ठीक है। तो आप तिल की कोई सामान दान कर सकते हैं, आप तिल दान कर सकते हैं, तिल की लड्डू दान कर सकते हैं, तिल से बना हुआ इस तरह का जो मिठाई आती है वो दान कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए आप सिंदाना दान कर सकते हैं। तो इस तरह का एक किलो का सिंदाना का एक पैकेट बना लीजिए और फिर सिंदाना दान कर दीजिए। तो इस तरह का जो है ना सिंदाना आप दान कर सकते हैं। तो ये एक चीज हो गया। इसके बाद देखिए आप कोई भी जो सीजनल फल वगैरह होता है ये फल वगैरह आप दान कर सकते हैं, ठीक है। एक किलो फल आप दान कर दीजिए, एक किलो दान कर सकते हैं, पाँच किलो दान कर, देखिए मिनिमम एक किलो दान तो करना ही है। उसके अलावा अगर आप ज़्यादा भी करना चाहते हो तो दान का कोई आ, ऐसा कोई वो नहीं रहता है कि दान आपको कम करनी है, ठीक है। और एक बात है, जब भी भी आप दान करोगे दान सामग्री के साथ आपको कुछ ना कुछ दक्षिणा देना ही है, ठीक है। अगर आप सौ किलो सामान जो है ना दस बार में दान कर रहे हैं या जितनी बार में भी दान करें उतनी बार चाहे भले ही एक रुपया हो लेकिन आपको दान करनी है। एक एक रुपया भी आप दान करें या सौ सौ रुपया दान करें, जैसा आपका हो सके, लेकिन आपको थोड़ा सा दक्षिणा उसमें जरूर रखनी है। तो देखिए इस तरह का जो फल आते हैं ये फल भी हम दान कर सकते हैं। खाने पीने के सामान में देखिए आलू वगैरह आता है तो आप चाहे तो आलू वगैरह भी दान कर सकते हैं और आप चाहे तो कोई भी कोई भी सब्जी एक किलो दान कर सकते हैं, हरा सब्जी दान कर सकते हैं, धनिया वगैरह आता है। जितने भी हम लोग मार्केट जाते हैं तो कितने किस्म की सब्जियां हमें मिल जाती है, तो आप एक एक किलो सब्जी किसी भी गरीब को, चाहे अपने घर के मेड या स्वीपर या रोड जो साफ करते हैं या आपके घर के सामने साफ सफाई वाले जो है उनको भी दे सकते हैं। अगर आप बाहर कहीं ज़्यादा दूर नहीं जा सकते या ऐसा किसी को नहीं जानते तो आप उनको भी दे सकते हैं। इसके बाद देखिए ड्राई फ्रूट्स के दान करना बहुत अच्छा माना जाता है। तो आपको ऐसे पैकेट्स आप ले लीजिए, अगर 500 ग्राम का पैकेट है तो दो ले लीजिए, एक किलो का पैकेट है एक ले लीजिए, छोटे छोटे पैकेट्स है 200-250 ग्राम का तो चार पाँच ले लीजिए। तो इस तरह का जो है ना ड्राई फ्रूट्स का आपको दान जरूर करनी चाहिए। और ड्राई फ्रूट्स दान करने से कहते हैं कि घर में सुख समृद्धि कभी कमी नहीं होती है, लक्ष्मी की कमी नहीं होती है। और क्योंकि क्या चीज़ होता है ना, ड्राई फ्रूट्स बहुत महंगी होती है, गरीब इसको खरीद नहीं सकते, लेकिन उनको भी कहीं ना कहीं मन करता है। तो जब भी आप दान करते हो ना तो उनका जो दिल से जो इतना अच्छा एक एहसास आता है ना, वो बहुत, आप खुद सोच के देखो कि जो चीज़ हम नहीं खरीद सकते लेकिन हमें लगता है कि काश हमें मिल जाता था और वो हमें मिल जाती है तो हम कितने खुश होते हैं। तो इसी तरह से वो भी बहुत बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। तो अगर हो सके तो फिर आप ड्राई फ्रूट्स का दान कर सकते हैं। इसके बाद देखिए आप यहाँ पे पोहा वगैरह दान कर सकते हैं। तो एक किलो का, एक किलो का या दो किलो, पाँच किलो का आप इस तरह का पैकेट बना लीजिए, या तो फिर रेडीमेड पैकेट एक एक किलो का आता है वो ले सकते हैं। तो आप इस तरह का पोहा वगैरह दान कर सकते हैं। इसके बाद देखिए गजक वगैरह आता है, ठीक है, तो गजक दान कर सकते हैं। गजक भी एक किलो का पैकेट या आधा आधा किलो का दो पैकेट बना लीजिए और इसको दान कर सकते हैं।
इसके बाद देखिए इस महीने गुड़ दान किया जाता है, तो आप ऐसे गुड़ गुड़ का पैकेट ले लीजिए या गुड़ का एक किलो गुड़ का जो भी जैसे भी आपको ठीक लगे उस तरह से पैकेट ले लीजिए। दान करने के टाइम पे अलग अलग पैकेट बना लीजिए तो दान करने में इजी होता है। और दक्षिणा बिल्कुल नहीं भूलना, जब भी आपको दान करनी है दक्षिणा दान करनी है। अब आप देखिए इस तरह का जो बर्तन होता है ना, बर्तन भी आप दान कर सकते हैं। ये बर्तन बहुत हेवी है, ये शायद दो ढाई किलो से ऊपर ही होगा। और ये जो है ना इस तरह का बर्तन आप एक एक किलो का कोई भी बर्तन लेके दान कर सकते हैं। जैसे पूजा रिलेटेड जो चीजें होती है, जो तांबा और कांसा पीतल के सामान होते हैं वो भी आप दान कर सकते हैं। आप इस तरह का छोटे छोटे लोटा वजन करवा के देख लीजिए कितने का, कितने ग्राम का है, कितने का है, और उस हिसाब से एक किलो सामान आपको दान करनी है। बस इतना चीजें होती है कि आप जो भी दान करोगे वो एक किलो कम से कम होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह का बर्तन वगैरह भी आप दान कर सकते हैं। इसके बाद देखिए सबसे बेहतरीन जो रहता है ना वो एक एक किलो का, देखिए कोई भी दाल आप ले लीजिए, एक एक किलो का दाल ले लीजिए, वो आप दान कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप उड़द दाल ले सकते हैं, मूंग की दाल ले सकते हैं और चना दाल ले सकते हैं, चना ले सकते हैं। तो जो भी आपको देखो एक एक किलो का जैसा भी मिल जाता है वो ले सकते हैं। और जब आप खिचड़ी दान कर रहे हैं, ठीक है, नमक दान थोड़ा सावधानी से करना चाहिए, नमक हमेशा दान नहीं किया जाता है, इस बात का ध्यान रखें। जब भी आप खिचड़ी दान कर रहे तो उस वक्त आपको एक किलो नमक जरूर दान करनी है। तो नमक जब भी आप दान करोगे, अगर उल्टा तरफ से सोचो कि जब भी आपको नमक दान करना है एक किलो, आप इसके साथ खिचड़ी भी जरूर दान करें, ठीक है। इसके अलावा देखिए आप एक दो किलो का आटे का भी पैकेट बना के उसको भी इस तरह से दान कर सकते हैं। तो खाने पीने का सामग्री अगर दान करते हैं तो बहुत ईजी रहता है दोस्तों किसी को भी दान देना। इसके बाद देखिए आप चाहे तो तेल दान कर सकते हैं, सरसों का तेल, तिल का तेल, खाना पीने बनाने के लिए ग्राउंडनट ऑयल जो भी है एक लीटर या एक किलो वजन करवा के जो जितना भी है आप तेल दान कर सकते हैं, ठीक है। एक और बहुत बढ़िया दान के बारे में आपको बताती हूँ, और जब भी दान करेंगे आपको दक्षिणा जरूर रखनी है, बिल्कुल नहीं भूलना है, इस बात का ध्यान रखें, ठीक है। इसके बाद देखिए एक बहुत बढ़िया दान के लिए बोल रही हूँ, जो लोगों को भी बुक पढ़ना बहुत पसंद है, जिनको भी लगता है कि बुक पढ़ना अच्छा लगता है और इतना बुक नहीं खरीद सकते, तो आप जो है ना इस तरह का जो बुक्स आते हैं, धार्मिक किताबें आते हैं, इन सभी किताबों को लेकर एक किलो तौल लीजिए, हाँ घर में किसी भी दुकान में जाके देख सकते हैं, और एक किलो हो जाएगा तो आप इस बुक का भी दान कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया दान माना जाता है, ज्ञान जो है ना बांटने से बढ़ता है, तो आप इसकी दान जरूर करें। लेकिन बुक दान सिर्फ उन्हीं को किया जाता है जिनको बुक की कदर हो, जो पढ़ना चाहते हैं, जो पढ़ने जिनको अच्छा लगता है, जो पढ़ते हैं। जो नहीं पढ़ते हैं उनको कृपया दान ना करें, आपके बुक का अपमान होगा, तो आपका दान का कोई फल तो मिलेगा ही नहीं। ऊपर से ये देखा जाए तो एक तरफ से अपमान हो गया तो वो उल्टा फल देने लगता है, तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। और इसके बाद देखिए आप चाहे तो इस तरह का बिस्किट का पे, पेपर जो है ना एक किलो का पैकेट आता है, तो आप इस तरह का बिस्किट ले लीजिए। जैसे भी बिस्किट आपको अच्छा लगे उस तरह का बिस्किट आप लेके दान कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए ठंडे के समय अगर जब भी आप दान शुरू कर रहे हैं, यानी कि जब भी पौष के महीना खत्म हो रहा है, मकर संक्रांति आ गया है और इस समय आप दान शुरू कर रहे हैं, तो आप जो है ना उलेन चीजें दान कर सकते हैं, टोपी वगैरह दान कर सकते हैं, स्वेटर दान कर सकते हैं, कोई भी आप चाहे तो कोई साड़ी वगैरह दान कर सकते हैं, कपड़े दान कर सकते हैं। तो ठंडे में पहनने वाला कोई भी चीजें जो है ना इस समय दान की जाती है। इसके अलावा देखिए मैंने आपको डिटेल्स वीडियो में बताया है कि खिचड़ी की दान की जाती है, तो खिचड़ी दान आप कैसे करेंगे इसका डिटेल्स वीडियो चैनल में ऑलरेडी अपलोडेड है। तो देखिए खिचड़ी जब हम दान करते हैं तो काली उड़द के दाल, इसके साथ चावल, इसके साथ हल्दी, नमक और साथ में जो है ना थोड़ा सा हमें देना है तिल और गुड़ और थोड़ा सा दक्षिणा। तो इन सभी चीजों को मिलाकर जो है ना खिचड़ी का दान किया जाता है। खिचड़ी दान सबसे बढ़िया माना जाता है और कोशिश करें इस दान को सब मिला के एक किलो तोड़ लीजिए और इस दान को आपको मकर संक्रांति के दिन अगर कर पाते हैं तो सबसे उत्तम माना जाता है, ठीक है। इसके अलावा आप तिल की लड्डू के दान कर सकते हैं, छाता जूता दान कर सकते हैं। समय के हिसाब से आप जो है ना खाने पीने का कुछ भी सामान इत्यादि दान कर सकते हैं, ठीक है। अब जब उद्यापन होता है, जब भी हम उद्यापन का समय आता है तो हमें दो चीजें लेनी है। अब हम देख लेते हैं वो दो चीजें क्या है। आप सच नहीं मानोगे, वो दो चीजें हैं सोना और चांदी। अब कैसे लग रहा है कि एक किलो सोना और एक किलो चांदी का दान कौन कैसे कब करता है, ऐसे पॉसिबली कैसे है? तो सही बात है, तो एक किलो सोना और चांदी दान करने का नहीं हो पाता है किसी से भी। तो ऐसे में हम क्या करेंगे, चलो अब हम वो देख लेते हैं कि सोना चांदी का दान हम कैसे करें। तो देखिए सोना और चांदी का जब हम दान करते हैं तो हमें लेनी होती है एक किलो चने का दाल और एक किलो चावल, ठीक है। तो एक किलो, यहाँ पे एक एक किलो नहीं है, चने का दाल कम है, तो आप जब दान करेंगे तो एक एक किलो ही लेंगे। और दोनों जगह पे अगर एक ही आदमी को दे रहे हैं तो एक जगह पे आप दक्षिणा रख देंगे चलेगा। अगर दो आदमी को दे रहे हैं, अलग अलग दे रहे हैं, तो आप जो है ना दोनों जगह पे दक्षिणा रखेंगे। इसके बाद देखिए आपको कोई भी एक सोने का चीज लेनी है, कोई भी कितनी भी छोटा साइज का, चाहे आप नोज पिन वगैरह ले लो। यहाँ पे मैं अपना अंगूठी दिखा रही हूँ, है पतला सा कोई, जैसे भी आपकी सामर्थ्य है, चाहे तो एक नोज पिन ले सकते हैं, चाहे तो सोने का थोड़ा सा एक बाली आती है, कुछ भी जैसे भी आप समझ लो उस तरह का कुछ भी एक लेके कागज में मोड़ के, क्योंकि ये इसके साथ मिक्स हो जाएगा तो पता नहीं चलता है, दिखाई नहीं देती है। देखिए सोना जब ये मिक्स हो जाता है, नहीं पूरा सोने के जैसे ही ऐसा माना जाता है कि पूरा सोना हो गया। तो इसको क्या करना है आपको, इसको एक कागज में मोड़ दीजिए अच्छी तरह से और दाल में फिर मिक्स के करके रख दीजिए। और जिसको भी आप देंगे उनको बता दीजिए कि इसके अंदर मैंने सोने का एक टुकड़ा रखा है, आप उनको ढूंढ के निकाल लेना। नहीं तो क्या होगा, वो हो सके कि उनसे खो जाए, कहीं गिर जाए, पता नहीं चलेगा और फिर आपका दान का कोई महत्व नहीं रह जाएगा। और दूसरा जो चावल है, चावल में आप कोई चांदी की अंगूठी वगैरह ले सकते हैं, चांदी की बिछिया ले सकते हैं, चांदी की कोई भी सामान लेके आप जो है ना चावल में लगा के दान कर दीजिए। तो ये आपका एक किलो सोना और एक किलो चांदी के बराबर दान के हिसाब से माना जाएगा और एक किलो चांदी और सोना का दान किया जाता है इस समय। इसके अलावा आपको जो है ना नया कपड़ा दान करनी रहती है तो आप जो है ना पंडिताई को जब दान करेंगे तो नया कपड़ा दान कर दीजिए, पंडित जी के लिए धोती ले लीजिए और सुहाग का सामग्री आपको पंडिताई को जरूर देनी चाहिए, साथ में दक्षिणा कुछ देनी चाहिए। आप इसके बाद आप उनको अगर और भी ज्यादा चीजें देना चाहते हैं तो आपकी मर्जी है, आप जरूर देना चाहते हैं तो आप दे दीजिए, कोई ऐसा नहीं है कि दान का कोई सीमा नहीं होता है। तो आप कितने भी सामान का दान कर सकते हैं, लेकिन मिनिमम इतना सामान आपको जरूर दान करना है। और ये दान आपको किसी ब्राह्मण को ही करनी है, किसी मंदिर में जाके किसी ब्राह्मण को आप इस दान को कर दीजिए। तो आज के वीडियो में हमने 100 सेरे के दान का नियम देखा है। हमें हर चीज एक एक किलो करके देनी होती है, एक साल में इस दान के नियम को कंप्लीट करनी होती है और उद्यापन के दिन हमें सोना चांदी दान करनी होती है। और सोना चांदी दान करने का नियम क्या है वो भी मैंने आपको बताया। तो आशा करती हूँ आज का वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रहा होगा और अगर वीडियो पसंद आ गई है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूले ताकि आगे जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ वो आपको जल्दी से जल्दी मिल जाए। दोस्तों मकर संक्रांति की बहुत सारी शुभकामनाएं और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मकर संक्रांति के दिन दान करना, दान की नियम लेना बिल्कुल भी ना भूले। और मकर संक्रांति के दिन आप कौन से कौन से चीजों की दान कर सकते हैं, चौदह चीजें क्या क्या है, आप कौन से कौन से नियम उठा सकते हैं और इस नियम का उद्यापन कैसे किया जाता है, इस चैनल पे आपको हर चीज मिल जाएगी। तो आप कृपया एक बार चैनल पे आइए, देखिए और अगर पसंद आता है तो प्लीज हमारे साथ रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।